लिए आप लोगों को पता है कि पंद्रह नंबर बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। एक एक नंबर आप लोगों के लिए सीटेट में बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि सीटेट का एग्जाम ऐसा है कि आप अदर राज्य, किसी भी राज्य में आप जाके या जो टीचर की वैकेंसी है उसे देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम उसी सभी बात करेंगे। उससे पहले बता दें कि जो भाई बहन हमारे चैनल पे नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ क्या करिए, बेल आइकन का भी बटन दबाएं ताकि लाइव आने पर आप लोगों के पास एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और साथ में क्या करिए, शेयर कर दीजिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने अपने ग्रुपों में एक बार शेयर करके देखिए, अधिक से अधिक लोग आएंगे। अधिक लोग आएंगे तो आप लोग भी प्रश्नों को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे अच्छे तरीके से, क्योंकि तब कंपटीशन चलेगा कि किसका सही हो रहा है किसका गलत हो रहा है। तो एक बार अपने अपने ग्रुपों में शेयर करके देख लीजिए, शायद सभी लोग आ जाएं। और गुड इवनिंग सभी लोगों को, जी गुड इवनिंग, आ जाइए सभी लोग। देखते हैं सबसे पहले हमारा प्रश्न क्या कर रहा है यहाँ पे। देखिए पहला प्रश्न ये कर रहा है कि निम्न में से क्या गणित की प्रकृति है। देखिए निम्न में से क्या गणित की प्रकृति है, मैराथन में आप लोगों को बता दिया गया है कि गणित जो होती है बौद्धिक स्तर पर काम करती है। तो अब देखिए ऑप्शन में बौद्धिक से मिलता जुलता क्या है। देखिए पहला करा कि अलंकारिक। देखिए अलंकारिक जो होता है सजावट का कार्य करता है, अलंकन करने का, यानी किसी भी चीज़ को आप सजा के रखते हैं। तो यहाँ पे गणित की सॉल्व करने का प्रयास हो रहा है जो कि अलंकन नहीं होगा, ठीक है, ये गलत हो गया। अब देखिए करा है कठिन। देखिए कठिन नहीं होगा, याद रखिएगा कठिन तो नहीं होगा, क्योंकि गणित सबके लिए होती है। शुरू से क्रम में आप अगर गणित को अच्छे से पढ़ रहे हैं, आप अभ्यास कर रहे हैं, तो गणित आपके लिए भी आसान हो जाएगी। यहाँ पे देखिए गणित सामान्य लोगों के लिए नहीं है, गणित सबके लिए होता है। गणित जो होता है यहाँ पे तार्किक होता है, याद रखिएगा गणित जो होती है तार्किक होती है, क्योंकि आप बुद्धि के द्वारा ही इस प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। अब जैसे दे दिया जाए कि दो प्लस दो को आपको जोड़ना है, तो आप क्या करेंगे, तार्क तर्क करेंगे, विचार करेंगे, जिनको नहीं आ रहा सोचेगा एक बार, सोचने के बाद क्या करेगा, कहेगा चार आएगा, यही राइट आंसर होगा। राइट आंसर हमारे यहाँ पे दूसरा जाएगा। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पे, देख लेते हैं दूसरा प्रश्न यहाँ पे क्या करा है। देखिए दूसरा प्रश्न ये करा है, निम्न में से किसने कहा है कि गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं। देखिए जिससे आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं, किसने कहा है, हांगवेन ने कहा है, स्किनर ने कहा है, लॉक ने कहा है, या फिर कहा है कि वेलजियानी पेरिक यानी पियर्स ने कहा है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, जल्दी से बताइए कि राइट आंसर हमारा यहाँ पे होगा। जी यहाँ पे देखिए कहा है कि किसने कहा है कि गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं। आवश्यक निष्कर्ष मानी गणित के द्वारा आप आवश्यक निष्कर्ष निकाल सकते हैं, तो राइट आंसर यहाँ पे जाएगा हमारा, यहाँ पे यहाँ पे चौथे के साथ जाएगा, पियर्स ने कहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। लाइक कर दीजिए सभी लोग, जितने लोग हैं कम से कम लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे हमारा तीसरा प्रश्न क्या कर रहा है। देखिए तीसरा ये करा है कि आप लोगों को बता दें, एक हम सूचना कि सत्रह प्रश्न रखे गए हैं, जिसमें से आप लोगों को पंद्रह प्रश्न आज सही करना है, याद रखिएगा पंद्रह प्रश्न आप लोगों को सही करना है सत्रह प्रश्न में से। अब देखिए यहाँ पे हमारा करा है तीसरा कि बालक के सर्वांगीण विकास के लिए गणित वह विषय का अन्य विषयों में सहसंबंध होना चाहिए। ये किस, क्योंकि इससे क्या होता है, पहला करा है कि छात्रों का दृष्टिकोण विस्तृत बन जाता है, और यहाँ पे तीस दूसरा करा कि छात्र संचित ज्ञान से नए ज्ञान का संबंध जोड़ता है, और यहाँ पे तीसरा करा है कि छात्र सभी विषयों को महत्वपूर्ण मानता है, चौथा करा है कि उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर तीसरे का हमारा क्या होगा, जी जल्दी से बताइए कि तीसरे का राइट आंसर होगा हमारा।
देखिए यहाँ पे कहा है कि बालक के सर्वांगीण विकास की बात किया है। सर्वांगीण विकास का मतलब होता है बालक की समुचित विकास, याद रखिएगा हर संभव जो विकास है उन सभी को बात किया है। गणित विषय का अन्य विषयों से सहसंबंध, देखिए अन्य विषयों जैसे गणित हो गया, गणित का आप विज्ञान में कर सकते हैं, प्रयोगशाला में कर सकते हैं, ठीक है, आप कहीं लेन देन में कर सकते हैं, इससे कहा है तो ये होना चाहिए, क्योंकि इसमें इससे क्या होता है, पहला करा है कि छात्रों का दृष्टिकोण विस्तृत। देखिए गणित जो होता है अगर सोचेगा बालक तो उसमें तर्क करने की शक्ति विकसित होगी, तो क्या करेगा, विस्तृत ज्ञान बन जाता है। दूसरा, छात्र संचित ज्ञान से नए, देखिए गणित के द्वारा आप नए ज्ञान यानी विज्ञान में भी जोड़ के आप क्या कर सकते हैं, इसका गणित का प्रयोग कर सकते हैं। अब देखिए छात्र सभी विषयों को महत्वपूर्ण मानता है, देखिए महत्वपूर्ण मानेगा, रुचि लेगा तभी तो प्रश्नों को सॉल्व करने का प्रयास करेगा। अगर तीनों हमारा सही है तो राइट आंसर चौथा जाएगा। हमने पहले ही कहा है कि बिना आप सोचे समझे अगर उपर्युक्त तो सभी दिया है, सभी दिया है तो आप क्या करिए, राइट आंसर मार दीजिए चौथा, जो कि राइट आंसर होगा हमारा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे चौथे प्रश्न पे देख लेते हैं। चौथा प्रश्न हमारे यहाँ पे क्या करा है, जो कि बहुत ही अहम प्रश्न है। कह रहा है कि गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं। देखिए गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं, वस्तुनिष्ठ होते हैं, सार्वभौमिक होते हैं, एक और दो दोनों, और करा है कि इनमें से कोई नहीं, तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, जल्दी से बताइए कि क्या। देखिए वस्तुनिष्ठ का मतलब देखिए नियम और निष्कर्ष होते हैं। देखिए वस्तुनिष्ठ का मतलब ये देखिए चार प्रश्न चल रहे हैं, ठीक है, ये वस्तुनिष्ठ हो गया, ठीक है। अब देखिए इसमें कहा है कि निष्कर्ष, निष्कर्ष आप सार्वभौमिक यानी सभी के प्रकार से निकाल सकते हैं, तो राइट आंसर यहाँ पे जाएगा हमारा, यहाँ पे तीसरे के साथ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे, पांचवें प्रश्न पे देख लेते हैं। पांचवा प्रश्न यहाँ पे क्या करा है, देखिए पांचवा प्रश्न ये करा है, विद्यार्थी गणित की संकल्पनाओं और सिद्धांतों के अर्थ को समझता है, यह अधिगम के किस उद्देश्य की प्राप्ति करता है। तो देखिए कौशल की प्राप्ति करता है, पूर्व ज्ञान की प्राप्ति करता है, अनुप्रयोग की बात करता है, और यहाँ पे करा है कि अवबोध। देखिए यहाँ पे बात क्या किया है यहाँ पे कि कल्पना, कल्पना अगर करेगा तो सोचेगा बालक, याद रखिएगा सोच कर, सोच कर क्या करेगा, प्रश्नों को सॉल्व करने का। देखिए सिद्धांतों के अर्थ को समझता है, देखिए कल्पनाओं और सिद्धांतों के, यहाँ पे अगर गणित की बात किया है तो बौद्धिक क्षमता का विकास करेगा। जब बौद्धिक क्षमता का विकास करेगा तो बालक संकल्पनाओं यानी जो प्रश्न है उसके बारे में क्या करेगा, जानने का प्रयास करेगा और सिद्धांतों के अर्थ को समझेगा। और अधिगम मिस होता है आप लोगों को सीखना होता है, ठीक है, सीखना होता है अधिगम मिस। तो यहाँ पे देखिए हमारा बात ये क्या है कि उद्देश्य की प्राप्ति किसके लिए कर सकता है, तो उद्देश्य की प्राप्ति अगर करेगा तो अवबोध की बात करेगा, यहाँ पे कौशल नहीं होगा। कौशल मिस होता है नया ज्ञान, पूर्व ज्ञान जो पहले सीख चुका है, अनुप्रयोग जो बाद में करेगा, लेकिन अवबोध जो होगा यानी क्या करेगा उसके बारे में विचार करेगा। तो राइट आंसर यहाँ पे जाएगा हमारा सीधे सीधे चौथे के साथ जाएगा, राइट आंसर होगा अवबोध। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे छठे प्रश्न पे देख लेते हैं। छठा प्रश्न क्या कर रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा प्रश्न है। करा कि गणित को कहा जाता है, देखिए गणित को कहा जाता है, क्या कहा जाता है, विद्यार्थियों का दुश्मन कहा जाता है, शक्तिशालियों की शक्ति कहा जाता है, मन की भाषा कहा जाता है, या फिर मस्तिष्क का व्यायाम कहा जाता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा छठे का क्या होगा, जल्दी से बताइए जी। राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, देखिए मन की भाषा तो नहीं हो सकती, शक्तिशालियों की शक्ति भी नहीं हो सकती, विद्यार्थियों के दुश्मन भी नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ पे देखिए विद्यार्थियों के दुश्मन नहीं होगा, विद्यार्थियों की सर्वांगीण विकास करने का एक माध्यम होता है, ठीक है। और यहाँ पे शक्तिशालियों की नहीं, ये सबके लिए होती है, गणित का प्रयोग कोई भी कर सकता है। क्या जो मोटा होता है, जो पत, जो शक्तिशाली होता है वही गणित पढ़ सकता है क्या? नहीं, ये तो गलत हमारा है। मन की भाषा देखिए नहीं होती, ठीक है, मन का गणित होता तो चलता है, यहाँ पे मन की भाषा नहीं, तो मन की भाषा का मतलब ये हो जाएगा कि भाव आपके, तो भाव तो होता नहीं गणित, गणित खुद ही एक है, एक भाषा है, गणित खुद ही एक भाषा है, उसकी खुद ही एक लिपि होती है। तो यहाँ पे देखिए राइट आंसर जाएगा यहाँ पे मस्तिष्क का व्यायाम, यानी क्या करते हैं, मस्तिष्क के द्वारा सोचने का कार्य करते हैं। तो राइट आंसर चौथे के साथ गया था। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे सातवें प्रश्न पे देख लेते हैं, सातवां प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या करा है। देखिए सातवां ये करा कि योजना एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है जिस, जिसे मन लगाकर सामाजिक वातावरण में पूरा किया जाता है। गणित शिक्षण की योजना विधि की उक्त परिभाषा किसने दी है? तो पहला करा है कि किलपैट्रिक ने किया है, दूसरा थार्नडाइक ने किया है, चौथा करा है क्रो एंड क्रो ने, चौथा करा है कि स्किनर ने। तो राइट आंसर सातवें का हमारा क्या होगा? आप लोगों को पहले ही बता दें कि ये देखिए तीनों लोग जो हैं ये मनोवैज्ञानिक है, ठीक है, मनोवैज्ञानिक है। ये तीनों लोग क्या हैं अपने, आप लोगों को पता है कि ये लोग मनोवैज्ञानिक हैं। और यहाँ पे देखिए किलपैट्रिक जो है, ये किलपैट्रिक ये आपके गणितज्ञ हैं, ठीक है। तो राइट आंसर जाएगा हमारा यहाँ पे पहले के साथ जाएगा। यहाँ पे आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न पे देख लेते हैं, आठवां प्रश्न यहाँ पे क्या करा है। अब देखिए आठवां प्रश्न ये करा है हमारा कि वह उद्देश्य जो शिक्षक गणित पढ़ाने के बाद कक्षा में ही प्राप्त कर लेता है उसे कहा जाता है। अब देखिए ये प्रश्न आपका मनोविज्ञान में भी कई बार आया है, ठीक है, मनोविज्ञान में भी आ चुका है। अब देखिए यहाँ पे भी आ गया, गणित में भी आ गया। ऐसे प्रश्न कुछ ऐसे होते हैं जो कि हर जगह प्रयुक्त होते हैं, आपके जो उपस्थित होते हैं, आपको बस सोच समझ के उसका जवाब देना होता है। तो यहाँ पे देखिए राइट आंसर क्या होगा, संस्कृत का उद्देश्य होता है, शैक्षणिक उद्देश्य होता है, सामाजिक उद्देश्य होता है, या फिर सभी। तो राइट आंसर यहाँ पे आठवें का क्या होगा जी, आठवें का जो राइट आंसर जाएगा सभी नहीं जाएगा। यहाँ पर जो है थोड़ा सा हट के अगर मनोविज्ञान में होता तो सभी जाता, ठीक है, मनोविज्ञान में अगर ये प्रश्न होता तो सभी में जाता, लेकिन यहाँ पे शैक्षणिक उद्देश्य यानी आपकी मानसिक सोचने समझने और तर्क की विकसित करने का उद्देश्य होता है। तो राइट आंसर यहाँ पे सीखने से जाएगा, शैक्षणिक में होता है आप शिक्षा से होगा, ठीक है, शिक्षा से होगा, जो कि हमारा यहाँ पे राइट आंसर है, चौथा यहाँ पे नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे नौवें प्रश्न पे देखते हैं, नवा प्रश्न यहाँ पे क्या करा है। कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो अपवाद होते हैं, जैसे ये अभी था ऊपर की सभी था, उसमें अपवाद था, तो कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिसे आपको पढ़ना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए नवा हमारा करा कि यह वास्तविक है कि गणित को बहुत से छात्र कठिन समझते हैं, अतः स्कूल और यहाँ पे शिक्षक द्वारा ठोस कदम उठाए जाने चाहिए जिससे छात्रों के गणित स्तर में को बढ़ाया जा सके। उपर्युक्त दृष्टिकोण से है किसका है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का यह दृष्टिकोण है कि उसे बढ़ाना चाहिए, ऐसे गणित शिक्षण का निर्माण करना चाहिए जिससे कि सभी बालक जो है पढ़ सके, या फिर मुदालियर आयोग का है, या फिर शिक्षा नीति 1986 का है, या फिर कह रहा है कि राधा कृष्णन का है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, जल्दी से बताइए कि नौवें का राइट आंसर होगा जी। देखिए यहाँ पे शिक्षा नीति, यहाँ पे एनसीएफ शिक्षा नीति जो गया था हमारा 1986 गया था, उसमें जाएगा राइट आंसर यहाँ पे शिक्षा नीति की है। शिक्षा नीति में बदलाव करके, याद रखिएगा शिक्षा नीति में बदलाव करके ही आप क्या करते हैं, कर सकते हैं, शिक्षण, शिक्षण की पद्धतियों को क्या कर सकते हैं, बालक के अनुरूप ढाल सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे जाएगा तीसरे के साथ जाएगा। आगे बढ़ते हैं दसवें प्रश्न पे देख लेते हैं, दसवां प्रश्न क्या करा है। और इसी बात पे एक बार लाइक कर दीजिए सभी लोग, ठीक है, लाइक कर दीजिए और सभी लोग एक बार क्या करिए, अच्छे से प्रश्नों को सोचिए, समझिए क्या क्या कह रहा है प्रश्न, फिर इसके बाद प्रश्नों को सॉल्व करिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए बात कराए दसवां की गणित शिक्षण में शिक्षक को निम्नलिखित बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए। यहाँ पे देखिए नहीं की बात किया, याद रखिएगा प्रश्न सॉल्व करते समय हाँ और नहीं की ऑप्शन को देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे पहला करा है कि व्यवहारिक जीवन में विषयों के संबंध को संबंध हो, और दूसरा करा है कि मानसिक शक्तियों का विकास हो, तीसरा करा है कि जातीय प्रतिष्ठा का उपाय हो, चौथा करा है कि आनंद की प्राप्ति हो। तो यहाँ पे दसवें का राइट आंसर क्या होगा? जी राइट आंसर क्या होगा? देखिए राइट आंसर जाएगा यहाँ पे आनंद की प्राप्ति ना हो, क्योंकि गणित की जो होती है नहीं होना चाहिए, यही राइट आंसर होगा। गणित जो होती है सभी विषयों के साथ लेकर चलना चाहिए, सभी विषयों के बौद्धिक स्तर के जो बच्चे हैं उनके स्तर के अनुसार लेकर चलना चाहिए, और व्यवहारिक जीवन यानी उनके जीवन में, उनके जो वास्तविक जीवन, उनके जो परिवेश में जो घट रहा है उसके साथ उसको गणित पढ़ाना चाहिए, जोड़ घटाना करना चाहिए। मानसिक शक्तियाँ, देखिए मानसिक शक्तियाँ आपके तर्क से संबंधित हो जाएगा, जो कि राइट आंसर है। आज जाति प्रतिष्ठा का उपाय यानी सभी को एक समान लेकर चलना चाहिए और आनंद की प्राप्ति नहीं होनी चाहिए, बालक की बौद्धिक विकास की प्राप्ति के लिए होनी चाहिए। राइट आंसर जाएगा चौथे के साथ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ग्यारहवें प्रश्न पे देख लेते हैं ग्यारह का हमारा क्या कर रहा है। और सभी लोग एक बार अच्छे से प्रश्नों को सॉल्व करिए और सभी लोग शेयर भी करिए अपने अपने ग्रुपों में। गणित शिक्षण का वास्तविक उद्देश्य ज्ञान प्राप्त करना नहीं वरन शक्ति प्रदान करना। ये प्रश्न तो आप देखे के ही उड़ा सकते हैं ऐसे प्रश्न, क्योंकि ये कई बार आ चुका है। तो यहाँ पे कहा है ड्यूट ने कहा है, बेकन ने कहा है, डटन ने कहा है, प्लूटो ने कहा है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा जल्दी से बताइए। इन सभी का जो है चिंतन से संबंधित होगा, और चिंतन किस पे होगा यहाँ पे बालक से होगा, ठीक है, बालक से होगा, जो कि बालक के द्वारा किया जाता है। बालक चिंतन करेगा पर किसने कहा है, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा ग्यारह का जाएगा, तीसरे के साथ जाएगा, डटन के साथ जाएगा, याद रखिएगा डटन के साथ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न पे आगे बढ़ते हैं, बारहवें प्रश्न पे, जो कि राइट आंसर हमारा देखते हैं क्या है। व्यवहारिक गणित का भाग है। देखिए व्यवहारिक गणित गणित का मतलब ये कि जो बालक के जो जो परिवेश में जो जिसका प्रयोग किया जा रहा है, जिसका प्रयोग बालक अपने लेन देन में करता है, उसका क्या भाग है। पहला करा है कि संख्याओं का हिसाब लगाना, दूसरा करा है जोड़ और बाकी, जोड़ का मतलब ये है और बाकी का मतलब है घटाना, ठीक है। समा यहाँ पे समीकरण, यहाँ पे करा है समीकरणों को हल करना, चौथा करा है कि बैंकिंग कार्य प्रणाली की जांच करना। तो राइट आंसर यहाँ पे बारह का क्या होगा जी, राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, देखिए राइट आंसर जाएगा यहाँ पे हमारा चौथे के साथ जाएगा। ये प्रश्न आप लोग कई बार मिल चुका है सीटेट में और टेट में भी मिल चुका है, ठीक है। तो इस प्रश्न को आप लोग याद करिएगा और इस प्रश्न को याद रखिएगा कि जहां पर भी कहीं दिया हुआ ऐसा, तो आप अगर ऑप्शन में खोजिए कि बैंक यहाँ पे बैंक की कार्य प्रणाली की जाँच करना, ठीक है, तो व्यवहारिक गणित के अंतर्गत आता है। राइट आंसर जाएगा चौथे के साथ जाएगा। तेरहवें प्रश्न पे आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं तेरह का हमारा यहाँ पे क्या करा है। गणित मापन परिमाण तथा दिशा का है, क्या है यहाँ पे देखिए रिक्त स्थान है, समाज है, विज्ञान है, समूह है, प्रयोग है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। देखिए बालक के यहाँ पे कहा है कि बालक के बालक के यहाँ पे बात किया है कि बालक के गण यहाँ पे मापन, गणित मापन और परिमाण की दिशा हो सकती है, तो बालक के बौद्धिक स्तर के अनुसार होगी, तर्क के अनुसार होगी। तो यहाँ पे देखिए राइट आंसर हमारा क्या होगा, पहला होगा, दूसरा होगा, तीसरा होगा या फिर चौथा होगा। देखिए इसका राइट आंसर जो जाएगा तेरह का हमारा यहाँ पे समूह होगा, याद रखिएगा समूह होगा, क्योंकि गणित का प्रयोग यहाँ पे देखिए समूह, दिशा का समूह है, क्योंकि परिमाण जो होता है दिशा जो होती है ये समूहित होता है, एक कार्य हित होता है, जिसके द्वारा क्या किया जाता है, आप, आप एक नई योजना का निर्माण करते हैं। तो विज्ञान तो गणित में विज्ञान का प्रयोग किया जाता है, लेकिन मापन और परिमाण की दिशा की बात किया है तो यहाँ पे परिमाण और दिशा की बात यहाँ पे विज्ञान में नहीं जाएगा, जो कि हमारा समूह में जाएगा, ठीक है। राइट आंसर जाएगा यहाँ पे तीसरे के साथ जाएगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे चौथे प्रश्न पे जाएगा। इसका देखिए यहाँ पे विज्ञान पे आप लोग ऑप्शन मत मारिएगा, विज्ञान जो होता है तर्क के आधार पे होता है, जबकि यहाँ पे बात क्या है गणित मापन और यहाँ पे परिमाण और दिशा की बात किया है। तो दिशा जो होता है समूह में क्या करते हैं कि अब देखते हैं आपको उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम जाना होता है, तो आप क्या करते हैं एक समूह का निर्माण करते हैं, तो किसी ना किसी से पूछते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर जाएगा तीसरे के साथ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा चौदह के, देख लेते हैं चौदह के हमारा क्या करा है। देखिए चौदह का प्रश्न ये करा है कि गणित के अध्ययन से एक बच्चे में निम्नलिखित में से किस गुण का विकास होता है? आत्मविश्वास का होता है, आत्मनिर्भरता की होती है, तार्किक सोच की होती है, या फिर सभी की होती है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा जल्दी से बताइए कि इन सभी में से राइट आंसर हमारा होगा। राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए जी। चौदह का राइट आंसर होगा हमारा, चौदह का राइट आंसर जाएगा ये सभी जाएगा। हमने पहले ही कहा है कि ऑप्शन में आप लोगों को एक दो अपवाद को छोड़ के कहीं कहीं हर एक यहाँ पे 99% जो होता है सभी सही होता है। तो राइट आंसर जाएगा चौथे के साथ जाएगा। पहले पेपर में बैठिएगा तो पहले देख लीजिएगा कि जो भी प्रश्न आपको पहले आता है, ठीक है, पहले जो भी सब्जेक्ट आपका मजबूत है पहले क्या करिए उस सब्जेक्ट को सॉल्व करने का प्रयास करिए और उसमें पहले ये ढूंढिए कि सभी कहाँ है और एक और दो कहाँ है, ठीक है। तो ये ऐसे प्रश्न आप लोगों को सही होते हैं। अगर आपको नहीं आ रहे हैं तो सीधे सीधे आप या तो एक तीन को ही मारते जाइए या फिर दो ही प्रश्न को सॉल्व करते चलिए। तो यहाँ पे देखिए पंद्रह करा कि एन सी एफ 2005 मानता है कि गणित में सोचने एवं तर्क का एक निश्चित तरीका निहित है। नीचे दिए गए कथनों में से यह कथन जो उपर्युक्त सिद्धांत का पालन नहीं करता है कौन सा है? पहला करा है कि उसे पढ़ने की विधि, उसे पढ़ने की विधि से है, और दूसरा करा है अंकित प्रश्नों को हल करने के विद्यार्थियों की को निर्धारित सूत्र बताना, और यहाँ पे तीसरा करा है कि यहाँ पे पाठ्य पुस्तकों की उपर्युक्त सामग्रियों में के लिखने का तरीका, और चौथा करा है कि कक्षा के लिए चुने गए क्रियाकलाप का अभ्यास। तो राइट आंसर क्या होगा? देखिए नहीं की बात क्या है, किसका पालन नहीं करता है तो उसे पढ़ने की विधि की, दूसरा करा है कि निर्धारित सूत्र का, और तीसरा करा है कि सामग्रियों का, चौथा करा है कि क्रियाकलाप अभ्यास का। तो राइट आंसर चौदह का हमारे यहाँ पे पंद्रह का जाएगा। राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा जल्दी से बताइए कि पंद्रह का राइट आंसर होगा हमारा। जी राइट आंसर क्या होगा हमारा जल्दी से बताइए जी। इसका राइट आंसर जाएगा हमारे यहाँ पे। यहाँ पे देखिए सूत्र का निर्माण किया है, सूत्र आपका नियम से चलेगा, नियम से चलेगा, जो कि नियम उच्च कक्षाओं में आपकी चलती हैं। तो राइट आंसर जाएगा दूसरे के साथ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सोलहवां देख लेते हैं क्या करा है, जो कि आप लोग देखी के बता सकते हैं कि एनसीएफ 2005 के अनुसार गणित शिक्षण होना चाहिए, बालक केंद्रित होनी चाहिए, शिक्षक केंद्रित होनी चाहिए, पाठ्य पाठ्य पुस्तक आधारित होनी चाहिए, या फिर उपयुक्त सभी। तो इसको तो आप लोगों को पहले ही बता दिया है कि जो एनसीएफ के अनुसार जो भी गणित गणित सिद्धांत है, जो भी शिक्षण है, जो भी शिक्षण विधियां हैं चलाई जाने वाली हो, बालक केंद्रित होनी चाहिए, साथ में शिक्षक केंद्रित होनी चाहिए, क्योंकि बालक को पढ़ाना है तो शिक्षक के के अनुसार उसको ढालना पड़ेगा ना, कि शिक्षक पढ़ा रहा है तो उसके अनुसार ही तो होगा, तो राइट आंसर जाएगा, ये भी होगा। और पाठ्य पुस्तक निर्धारित यहाँ पे आधारित, क्योंकि पाठ्य पुस्तक मेन मुद्दा होता है कि पाठ्य पुस्तक कैसा है, बालक के सोचने का नजरिया वहीं से बदलता है। अगर पाठ्य पुस्तक जो होता है आपका कठिन होगा, कठिन होगा तो बालक क्या करेगा, उसमें रुचि नहीं लेगा, ठीक है, उसमें रुचि नहीं लेगा तो ये भी हमारा सही है, हमारा पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा, तो अगर तीसरा सही है तो राइट आंसर चौथे के साथ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे आगे बढ़ते हैं, सत्रह प्रश्न पे देख लेते हैं, सत्रह का हमारा यहाँ पे क्या कर रहा है। एनसीएफ 2005 बल देता है। देखिए एनसीएफ 2005 किस पे बल देता है, रटने पर देता है, करके सीखने पे देता है, सूत्र याद करने के देता है, सवाल हल करने के लिए देता है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, जल्दी से बताइए कि सत्रह का राइट आंसर होगा। एनसीएफ किस पे बल देता है, देखिए रटने की आप एनसीएफ सीधे सीधे नकारता है, करके सीखने, बालक करके सीखे या न करे ये तो आपको देखना है। सूत्र याद करने की बात क्या है, जो कि रटंत प्रणाली से होगा, रटंत होगा, और ये भी नहीं होगा। सवाल हल करने के, देखिए सवाल हल करने और करके सीखने में आप लोगों को सॉल्व करना है कि कौन सा राइट आंसर होगा इसमें से, तीसरे और चौथे और यहाँ पे दूसरे में से। तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए कि पहला सही होगा, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। कहाँ देंगे आप लोग बता देते हैं कि आप लोग कहाँ देंगे, कमेंट बॉक्स में देंगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में देंगे इसका उत्तर सही क्या है, ठीक है, सही क्या है उत्तर देंगे। और चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं आप लोगों के कल के उत्तर क्या थे और।